Hello everyone, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सभी? I hope सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो जैसे कि दिवाली आ चुकी है और सभी के घरों में दिवाली की सफाई स्टार्ट हो चुकी है और तो मैंने भी अपनी दिवाली की सफाई स्टार्ट कर दी है। जैसे कि नवरात्रि कुछ टाइम पहले ही बीती है तो कपड़े इधर उधर बहुत ज़्यादा फैल गए थे, क्योंकि मेला में घूमना फिरना फिर इधर उधर करते करते, तो यहाँ पे सारे कपड़े को मैंने धो के रखे थे बट अच्छे से सेट नहीं किया था। तो दिवाली भी आ ही चुकी है तो सोचा कि चलो साथ में कर लेते हैं और दिवाली की क्लीनिंग भी हो जाएगी और मेरे कवर्ड भी साफ़ हो जाएंगे पूरे। तो यहाँ देख सकते हैं सारे कपड़े मेरे बिखरे पड़े हुए हैं। और यहाँ मेरा बेटा को देख सकते हैं, ये तो चलता है हेल्प करने, बट बच्चे क्या हेल्प करेंगे, वो तो और ज़्यादा बिखरा के रख देते हैं। तो ये कुछ दिन पहले का है, ये करवा चौथ से पहले की मेरी क्लीनिंग है। तो यहाँ आरुष देख सकते हैं मेरा कर रहा है हेल्प। और ये है काती बिहू के दिन का ब्लॉग है, यानी कि कल का वीडियो है ये। और यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले मैं फ्रिज को क्लीन करूँगी। काफ़ी टाइम हो गया मैंने फ्रिज को क्लीन नहीं किया, काफ़ी ज़्यादा गंदे हो गए थे फ्रिज। और ये सब चीज़ें होती है ना, रेगुलर डीप इसकी क्लीनिंग नहीं हो पाती है, क्योंकि रेगुलर हम क्या है उतना टाइम नहीं रहता है कि हम इसकी डीप क्लीनिंग कर पाए। तो दिवाली एक ऐसा फेस्टिवल है जिसमें हर चीज़ों की डीप क्लीनिंग हो जाती है। तो यहाँ देख सकते हैं मैंने स्टील वाला जो स्क्रब आता है, स्क्रबर, उससे मैं सबसे पहले सभी को दाग धब्बे जो है ना उनको क्लीन कर रही हूँ। और यहाँ मैंने सरफ का पानी ले लिया है। और ये देख सकते हैं ये जो गड्ढे में जो फंसे हुए मैल है ना, गंदगी, वो जल्दी से जाते नहीं है, तो इसके लिए मैंने ब्रश का यूज़ किया है ताकि वो गड्ढे में घुस घुस के इसका जो गंदगी है वो क्लीन हो जाए। तो काफ़ी ज़्यादा गंदे हो गए थे हमारे फ्रिज, देख सकते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं मैंने अपनी जो फ्रिज की क्लीनिंग है ना पूरा कर ली है। मेरी फ्रिज की पूरी क्लीनिंग हो चुकी है, साफ़ हो गया है। बस नीचे का ये येलो दाग देख रहे हैं ना, ये हट नहीं रहा था तो इसको मैंने छोड़ दिया है। बाकी यहाँ देख सकते हैं जितने भी इसके पार्ट्स हैं ना सभी को मैंने अच्छे से वॉश कर दिया था, क्योंकि पानी आ रहा था और सुबह का टाइम था तो बाथरूम में जाके मैंने अच्छे से इसको वॉश कर दिया था और ये सूख चुका था। तो अभी मैं सभी को उसके जगह पे सेट कर दे रही हूँ। और का फ्रिज में इतने ज़्यादा अभी सामान नहीं थे, तो देख सकते हैं मेरा फ्रिज क्लीन होने के बाद कितना ज़्यादा चमक रहा है। और सच बताऊं ये सब करते करते कमर में दर्द होने लग गई थी, सच बोलूं, क्योंकि काफ़ी डीप क्लीनिंग करते हैं ना तो काफ़ी ज़्यादा हमारे जो थकान हो जाती है। तो उसके बाद अब मैं आ गई थी अपने डाइनिंग टेबल को क्लीन करने में। तो जैसे कि इस पर कवर मैंने बिछा के रखा था, तो कवर को हटा दिया है। और रेगुलर हम जब साफ़ सफाई करते हैं ना तो कवर के ऊपर ही पोछा मार देते हैं, साफ़ कर देते हैं, बट नीचे का जो होता है वो हम साफ़ नहीं करते रेगुलर। तो दिवाली के बहाने अब इसकी भी डीप क्लीनिंग हो जा रही है। तो नीचे मैंने इसको भी अच्छे से स्टील वाला जो स्क्रबर है ना उससे पूरा अच्छे से सर्फ के पानी से पहले अच्छे से इसको स्क्रब कर दिया है, ताकि जितने भी इसकी जो गंदगी जमी है ना सब साफ़ हो जाए। नीचे नीचे देख सकते हैं मैं बैठ के पूरा क्लीन कर रही हूँ इसको। और अब देख सकते हैं यहाँ जब मैंने साफ़ कर दिया सर्फ के पानी से, और उसके बाद अभी मैं कोलिन से इसको क्लीन कर लेती हूँ। और कांच जो होता है ना कोलिन से क्लीन करने से और साफ़ जो कपड़ा होता है उससे क्लीन कर देने से ना बहुत अच्छे से चमकने लग जाता है। तो सर्फ पानी से पहले मैंने उसको वॉश किया था अच्छे से, और उसके बाद पोंछ के फिर मैंने इसको कोलिन से क्लीन किया। और अभी जितने भी चेयर है ना सबके जो सीट है ना मैंने सबको हटा दिया है। तो इस सीट चेयर में ना हटाने वाला सिस्टम है सीट को, तो और इसको भी मैं अच्छे से स्क्रब से पहले साफ़ कर लेती हूँ, गंदगी बहुत ज़्यादा जम जाती है। और ऐसी जो क्लीनिंग होती है ना डीप क्लीनिंग, वो दिवाली दिवाली में ही हो पाती है। ऐसे तो हम रेगुलर सोचते रह जाते हैं बट हो नहीं पाता है। तो बस यहाँ मैं सारे चेयर को भी साफ़ कर ले रही हूँ। वहाँ मेरी डाइनिंग एरिया की क्लीनिंग हो चुकी थी और इसके बाद मैं आ गई थी रूम में। और आज मैंने क्लीनिंग के लिए बैठी थी तो मैंने सोचा चलो पूरा क्लीन कर ही लेती हूँ। और आज मैंने सच में अपना पूरा क्लीनिंग ख़त्म कर लिया, क्योंकि आज आरुष का स्कूल बंद था, काती बिहू था तो स्कूल बंद था। तो यहाँ देख सकते हैं आरुष मस्ती कर रहा है, वो दुकान गया था और दुकान से आ चुका था और यहाँ पे कर रहा है एंजॉय वो मेरे <laughs> साथ। और यहाँ पे जो ऊपर का जितना भी सामान है ना सबको मैंने हटा हटा के इसका जाला साफ़ किया था।
यहाँ पे मेरे पूरे रूम की क्लीनिंग हो चुकी थी, ड्रेसिंग टेबल शोकेस सब मैंने क्लीन कर लिया था। और अभी मैं यहाँ पे लगा रही हूँ झाड़ू। अभी हो चुके थे शाम का टाइम और यहाँ जो मेरे चेयर वगैरह है ना सब सूख चुके थे। तो यहाँ पे ये ऑयल है, काठ का जो ऑयल आता है ना जिससे कीड़े वगैरह नहीं लगते हैं, तो वो वाला ऑयल है। और उससे मैं देख सकते हैं डाइनिंग टेबल को और अपने चेयर जो भी है ना उन सब में अप्लाई कर दूंगी ताकि इनका जो लाइफ है ना थोड़ा और बढ़ जाए। तो इस तरीके से मैंने अपना क्लीनिंग का जो भी था मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। I hope आप लोग को वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आ गई तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।